हेलो दोस्तों, नमस्कार। STOCK MARKET CLASSES इस चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग यहाँ पे बात करने वाले स्टॉक मार्केट से जुड़ी हुई बहुत ही बेसिक चीज़ें। यस दोस्तों, बहुत ही बेसिक चीज़ें जिससे रिलेटेड एक बिगनर हमेशा मतलब उनके दिमाग में एक क्वेश्चन मार्क चलता रहता है कि पर्टिकुलर स्टॉक से रिलेटेड हम लोगों ने चार्ट पैटर्न कहाँ पे देखने का, उससे रिलेटेड न्यूज़ कहाँ पे देखने की, स्टॉक्स को कंपेयर कहाँ पे करने का, उसके फाइनेंशियल रिजल्ट कहाँ पे देखने के, उसी के साथ साथ बैलेंस शीट कहाँ पे देखने की, कैश फ्लो कहाँ पे देखने का, शेयर होल्डिंग पैटर्न से रिलेटेड डेटा कौन सा देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। ऐसे बहुत सारी चीज़ें अभी आप लोगों को मैं इसी वीडियो में यहाँ पे अभी लाइव करके आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ। मतलब आप लोगों को भी ये चीज़ें खुद ब खुद करने के लिए बहुत ही आसानी यहाँ पे हो जाएगी, तो आराम से आप लोग स्टॉक मार्केट की जर्नी की शुरुआत यहाँ पे कर सकते हो। सो चलिए दोस्तों, फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा, किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर लेना, तो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएंगे। सो दोस्तों, अभी आप लोग देख सकते हो कि हम लोग आ चुके हैं यहाँ पे गूगल के ऊपर। यस, स्क्रीन बहुत छोटी है तो इसीलिए आपको मैं बताना चाहूँगा, मैंने यहाँ पे ओपन किया है गूगल, तो गूगल तो आप लोग भी ओपन कर सकते हो यहाँ पे। तो एक एक चीज़ अभी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें सर्च करनी होती है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सर्च में आप लोगों को टाइप करना पड़ेगा। कोई भी स्टॉक आप लोग यहाँ पे जिससे रिलेटेड जानकारी हासिल करना चाहते हो उसको क्या-क्या चीज़ें देखनी होती है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए अभी हम लोग एक डेमो पकड़ लेते हैं यहाँ पे। अ, जैसे कि अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे टीसीएस, चलो टीसीएस एंड उसके बाद मैं यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ शेयर एंड उसके आगे लिखना है आपको प्राइस। ये देखिए टीसीएस शेयर प्राइस एनएससी या फिर सिर्फ टीसीएस शेयर प्राइस ऐसा लिखना है। तो यहाँ पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। सो, जैसे ही यहाँ पे मैंने क्लिक कर लिया, आप देख सकते हो मुझे थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करना पड़ेगा। आपको क्या देखने को मिल रहा है, टीसीएस के बारे में यहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन आपके सामने आ रही है। आप लोगों को शेयर का प्राइस देखने को यहाँ पे मिल रहा है। अगर आप नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो कंपनी का चार्ट पैटर्न भी देखने को मिलेगा, जहाँ पे एक दिन का, पाँच दिन के रिटर्न्स कितने, एक महीने के, छः महीने के, फर्स्ट जनवरी से उसी के साथ साथ एक साल के, पाँच साल के एंड मैक्सिमम रिटर्न भी आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। हम लोग थोड़ा एडवांस भी जाएंगे यहाँ पे, बट बेसिक आप लोगों को यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा। चलो अभी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ यहाँ पे छः महीने के। ये देखिए छः महीने पे जैसे क्लिक कर लिया, आपको यहाँ पे रिटर्न्स भी देखने को मिल जाएंगे, ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो जाते हैं। छः महीने में पंद्रह परसेंट, एक महीने की मैं बात करूँ तो आप देख सकते हो लगभग सिक्स पॉइंट सेवन थ्री परसेंट। यहाँ पे मैं मोर के ऊपर क्लिक करके पाँच साल कर लेता हूँ तो आप देख सकते हो वन सिक्सटी नाइन परसेंट के रिटर्न। उसी के साथ साथ हम लोग नीचे यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे एंड यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे अगर आप कर्सर रखोगे माउस का या फिर अपने थंब को भी यहाँ पे अगर मूव करोगे तो आप लोगों को एक यहाँ पे बार देखने को मिल जाएगा। अभी आप लोगों को यहाँ पे कैलकुलेट करना है कि ये जो इतना टाइम था यहाँ पे टीसीएस ने कितना रिटर्न दिया है या फिर कितना यहाँ पे परसेंटेज मिल रहा था। तो अभी आप लोगों को क्या करना है, जो आपका राइट हैंड है इसके ऊपर यहाँ पे रखना है एंड जो आपका लेफ्ट हैंड है वो भी आप लोगों को यहाँ पे टच करके लेके आना है। एंड आप देख सकते हैं इन दोनों चीज़ों को ऐसे आप लोग मूव करके यहाँ पे अब जो भी आपका जो टाइम आप लोगों को फ्रेम चाहिए होता है उसमें से जो भी जितना रिटर्न है आप लोग देख सकते हैं कितना रिटर्न है, तो यहाँ पे लगभग साढ़े नौ परसेंट का रिटर्न बता रहा है। इस तरीके से आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। अगर आप लोग कंप्यूटर के ऊपर बैठे हो या फिर लैपटॉप के ऊपर बैठे हो तो आप लोगों को सिर्फ माउस के हिसाब से आप लोगों को क्लिक करके वो ड्रैग करना पड़ता है, तो आप लोगों को ये परसेंट वाला खेल यहाँ पे समझ में आ जाएगा।
इससे आप लोगों को इन्फॉर्मेशन मिल जाती है कि कहाँ से कहाँ तक, मतलब कितना वो स्टॉक हम लोग को भागते हुए देखने को मिला है या फिर गिरते हुए देखने को मिला है। यूजुअली बहुत सारे लोग इस टेक्निक का इस्तेमाल यहाँ पे जब भी ये गैप्स देखने को मिल रहे हैं उनको आइडेंटिफाई करने में मतलब इस चीज़ का इस्तेमाल करते कि स्टॉक कितना यहाँ पे कभी-कभी गिरा है, 20% 30%, तो इससे आप लोगों को अंदाज़ा यहाँ पे आ जाता है। Then दोस्तों अगर हम लोग बात करें इसी टीसीएस से रिलेटेड, अगर आप लोग यहाँ पे चीज़ों को देख रहे हो तो नीचे स्क्रॉल डाउन करो तो आप लोगों को यहाँ पे क्या मिलेगा, ओपन हाई लो मिल जाएगा, मार्केट कैप मिल जाएगा, पीई रेशो देखने को मिल जाएगा, डिविडेंड यील्ड भी देखने को मिल जाएगा। इसी को अगर आप लोग यहाँ पे लेफ्ट टू राइट ऐसे मूव करोगे तो आप लोगों को कंपनी का यहाँ पे प्रीवियस क्लोज देखने को मिलेगा, 52 वीक हाई एंड 52 वीक लो भी यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ साथ अगर आप लोग यहाँ पे थोड़ा और नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो आप लोगों को कंपनी के कॉम्पिटिटर है उससे रिलेटेड भी डेटा मिल जाएगा। अभी आप देख सकते हैं टीसीएस आईटी वाली कंपनी है तो इन्फोसिस, विप्रो आप देख सकते हैं, इनके साथ आप लोगों को ऐसे बहुत सारा डेटा अभी यहाँ पे देखने को भी यहाँ पे मिल सकता है। सो ये तो हो गया बेसिक। अभी हम लोग थोड़ा सा नीचे यहाँ पे आ जाते हैं। अभी आप देख सकते हो यहाँ पे ये था ओवरव्यू से रिलेटेड। अभी ओवरव्यू के साइड में लिखा हुआ है न्यूज़, तो चलिए न्यूज़ के ऊपर क्लिक कर लेते हैं। तो न्यूज़ के ऊपर जैसे ही क्लिक करोगे तो टीसीएस से रिलेटेड जितने भी जो बड़े-बड़े वेबसाइट्स रहते हैं उससे रिलेटेड जो भी या फिर उनके कॉम्पिटिटर यहाँ पे क्या-क्या करे उससे रिलेटेड आप लोगों को सारा लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आप वेबसाइट देख सकते हो दोस्तों, बड़े-बड़े द फाइनेंशियल एक्सप्रेस यहाँ पे आप लोगों को नाम देखने को मिल जाएगा, राइट। टीसीएस से रिलेटेड कुछ डेटा यहाँ पे आ चुका है। इकोनॉमिक टाइम्स से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें, देखिए उन्होंने भी यहाँ पे कुछ बताया एसेंशियल से रिलेटेड, उसमें भी टीसीएस कवर किया है। मनी कंट्रोल वेबसाइट ने कवर किया है, मिंट ने ये सारी चीज़ें कवर की है। मतलब बताने का मकसद क्या है, आपको लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे टीसीएस से रिलेटेड क्या न्यूज़ चल रही है वो आप लोगों को एक अंदाज़ा आ जाएगा। सो, उसके बाद अगर आप लोग देखोगे यहाँ पे क्या लिखा है कंपेयर करके, तो इसके ऊपर क्लिक कर लेना। जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक करोगे, आप नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो आप देख सकते हो रिलेटेड शेयर्स, कौन से शेयर के साथ आपको इसको कंपेयर करना है। विप्रो, इन्फोसिस, एचसीएल, जिस भी कंपनी की ओर आप लोग क्लिक करोगे उस शेयर के साथ कंपैरिजन यहाँ पे हो जाएगा। बट आप सोच रहे होगे कि नहीं मुझे अनदर स्टॉक के साथ कोई कंपैरिजन चाहिए, तो लास्ट में भी ऑप्शन है कि अलग से किसी स्टॉक की ओर। चलो यहाँ पे मैं क्लिक कर लेता हूँ एंड यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ H D F C bank, right. देखा जाए तो ऐसा कोई तालमेल है नहीं दोनों के बीच में, तो एच डी एफ सी यहाँ पे मैंने लिख लिया। चलो H D F C life यहाँ पे बाय डिफॉल्ट आ रहा है तो इसके ऊपर मैं क्लिक कर लेता हूँ। जैसे यहाँ पे मैंने क्लिक किया आप देख सकते हो टी सी एस एंड यहाँ पे एच डी एफ सी लाइफ का कंपैरिजन आप लोगों को देखने को मिल रहा है। तीन महीने में इन दोनों ने कितने रिटर्न्स दिए वो आप लोगों को देखने को मिलेंगे। यहाँ पे मैं छः महीने के ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो रिटर्न आप लोगों को देखने को मिल रहा है। देन एक साल के ऊपर मैं क्लिक कर रहा हूँ, पाँच साल के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ तो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि कितना रिटर्न यहाँ पे मिल रहा है। प्लस आप लोग जैसे जैसे ये नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो आप लोगों को ये भी मिलेगा तीन महीने में दोनों का चार्ट पैटर्न कैसे था, छः महीने में कैसे था, एक साल में दोनों का चार्ट पैटर्न। ये यूजुअली किसके लिए यूज़ किया जाता है, एक दूसरे के कॉम्पिटिटर को जज करने के लिए, राइट। या फिर अगर आप चाहो तो कोई भी स्टॉक को इंडेक्स के साथ कंपेयर कर लेना, निफ्टी के साथ वो कैसे चल रहा है कि नहीं। निफ्टी, बहुत सारे स्टॉक आपको ऐसे मिलेंगे कि निफ्टी ऊपर जा रहा है बट आपका स्टॉक नीचे जाता है, एंड जब निफ्टी नीचे जाता है आपका स्टॉक ऊपर जाता है। इनवर्स रिलेशनशिप ऐसा भी कभी-कभी यहाँ पे देखा जा चुका है। सो ऐसे भी आप लोग आइडेंटिफाई यहाँ पे कर सकते हो। उसी के साथ साथ थोड़ा सा मैं अगर और नीचे स्क्रॉल डाउन करूँगा तो आप लोगों को यहाँ पे कंपैरिजन भी देखने को मिलेगा, TCS and HDFC Life, इन दोनों का कंपैरिजन है। मार्केट कैप दोनों का यहाँ पे बताया हुआ है कि कौन सी बड़ी कंपनी है, तो ये बड़ी कंपनी है। एम्प्लॉयज़ की बात करें तो देख सकते हो टीसीएस में कितने सारे एम्प्लॉयज़ काम करते हैं। थोड़ा मैं और नीचे जाऊंगा तो आप लोगों को यहाँ पे पीई रेशो भी देखने को मिल जाएगा, राइट। ये अभी कंपेरेबल नहीं है, मैं HDFC Life मैंने सिर्फ आप लोगों को दिखाने के लिए बताया। अगर आप यहाँ पे IT की कोई भी दूसरी कंपनी ले लोगे तो आपको ये कंपेयर करना ईजी पड़ जाएगा। डिविडेंड यील्ड कौन अच्छा देता है वो भी आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। सो दोस्तों ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन थी जो कि मैंने आपको बताया, जो कि थर्ड बार में हम लोग को देखने को मिली थी। थर्ड बार मतलब यहाँ पे पहले ओवरव्यू देखा था, फिर न्यूज़ देखे थे, कंपेयर देखा था, अभी हम लोग फाइनेंशियल्स की ओर आ जाएंगे। तो इसके ऊपर मैं क्लिक कर लेता हूँ। फाइनेंशियल मतलब इसके रिलेटेड रिजल्ट कैसे रहे, राइट, उससे रिलेटेड हम लोग को जानकारी। तो थोड़ा मैं नीचे स्क्रॉल डाउन करूंगा तो आपको टीसीएस से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन मिलेगी कि टीसीएस करती क्या है, सब कुछ आपको जानना है ना, ये कंपनी का बिजनेस क्या है, तो आप लोगों को फाइनेंशियल्स के ऊपर क्लिक करते वक्त पहले मिल जाएगा। एंड विकीपीडिया के ऊपर क्लिक करना, पूरा का पूरा चिट्ठा मिल जाएगा कि कंपनी की जब से पैदा हुए कंपनी वहाँ से लेके यहाँ तक आपको सारा डेटा मिल जाएगा। अभी के सीईओ कौन है, कंपनी कब से फाउंड हुई है, हेडक्वार्टर किधर है, रेवेन्यू कितना है, टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ से लेके सब्सिडरीज कितने हैं, फाउंडर के साथ सारा डेटा आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा। और नीचे जाओगे तो क्वार्टरली रिजल्ट भी देखने को मिल जाएंगे, मार्च 21 के, उसके पहले की तीन और रिजल्ट देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। उसमें आप लोग यहाँ पे देख सकते हो year on year basis comparison भी है, रेवेन्यू, इनकम, उसी के साथ साथ ईपीएस, ये सारा डेटा आप लोग देख सकते हो कि कितना जंप हुआ है या नहीं। ईयर ऑन ईयर बेसिस हम लोग को ये कंपैरिजन देखने को मिल जाता है। बहुत लंबी लिस्ट है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। सो दोस्तों ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन हो गई जो कि आप कंप्लीट बिगिनर हो उन लोगों के लिए ये सीखने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो अभी आ जाते हैं पॉइंट नंबर टू के ओर, एंड वो है balance sheet. Yes, balance sheet कहाँ पे देखने की, देखिए बहुत सारे वेबसाइट है, सभी जगह पे एक ही तो रहेगा, राइट। न्यूज़ थोड़ी ना चेंज होती है या फिर डेटा थोड़ी ना चेंज होता है। बट यहाँ पे मैं आप लोगों को कहूँगा मनी कंट्रोल के ऊपर अगर आप लोग बैलेंस शीट देखोगे तो बहुत ही अच्छा खासा देखने को मिल जाता है। ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है कि यहाँ पे मनी कंट्रोल का मैं नाम ले रहा हूँ, आप किसी को भी मतलब यहाँ पे ये देख सकते हैं। ये देखिए TCS money control balance sheet, मैं यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ। जैसे मैंने क्लिक कर लिया, आप नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं money control TCS balance sheet से रिलेटेड आ जाएगा। यहाँ पे मैं वापस एक बार क्लिक कर लेता हूँ, आपको मैं बताना चाहूँगा यहाँ पे मनी कंट्रोल वेबसाइट ओपन हो चुकी है। नीचे मैं स्क्रॉल डाउन करूंगा तो आप लोगों को ये देखिए बैलेंस शीट आप लोगों के सामने आ चुकी है। मैं बैलेंस शीट के ऊपर एक डिटेल वीडियो जरूर बनाने वाला हूँ कि क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है, हर एक टर्म का क्या मतलब होता है। बट फिलहाल अगर आप लोग बिल्कुल नए हो एंड बैलेंस शीट अगर आप लोगों को पढ़नी है तो पहले तीन चीज़ों को यहाँ पे आप लोगों ने फोकस में रखना चाहिए। पहली कौन सी, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी के रिजर्व्स, राइट। इसके ऊपर आप लोगों ने फोकस यहाँ पे रखना चाहिए। कंपनी जो भी प्रॉफिट कमाती है उसमें से कुछ पोर्शन हम लोग को रिजर्व्स में भी जाते हुए देखने को मिल जाता है। सो इस वक्त टीसीएस के रिजर्व कितने आप देख सकते हो, बहुत ज़्यादा रिजर्व्स देखने को यहाँ पे मिल रही है। ये है प्रीवियस रिजर्व, आप लोगों को यहाँ पे टाइमलाइन ऊपर पढ़ने को मिल जाएगी। ये देखिए मार्च के, मार्च इक्कीस के, अगर उन्नीस के चाहे तो ये देखिए आप लोगों को ऐसे लेफ्ट पे स्क्रॉल डाउन करना यहाँ पे पड़ सकता है। सो रिजर्व्स हो गए, ये पहला एक पॉइंट देखना होता है। उसके बाद आपको कर्जा देखना होता है, तो आप देख सकते हैं नॉन करंट लायबिलिटी में यहाँ पे एलटीबी लिखा होगा। एलटीबी मतलब ही यह है लॉन्ग टर्म बोरिंग, मतलब उधारी। तो उधारी में आप लोग देख सकते हैं टीसीएस यहाँ पे कुछ है ही नहीं, तो ये डेटा भी आप लोगों को यहाँ पे देखना आना चाहिए। क्या पहले कोई उधारी थी? तो आप देख सकते हैं यस पहले थी, लगभग 44 करोड़ 39 करोड़ थी, बट बाद में कंपनी ने खुद को डेट फ्री यहाँ पे कर लिया। देन अगर आप लोगों को और एक डेटा देखना है तो आप देख सकते हैं और एक रहेगा S T B. S T B मतलब एक साल के अंदर कितनी उधारी है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी यहाँ पे डेटा नहीं है। तो ये भी आप लोगों ने चेक करना आना चाहिए। एंड और थोड़ा नीचे जाओगे तो आप लोगों को क्या यहाँ पे देखने को मिलेगा, यहाँ पे कैश देखने को मिलेगा। नीचे नीचे जाने का cash and cash equivalent, company के पास कितना हाथ में कैश है, तो आप लोग देख सकते हैं लगभग 3000 करोड़ के आसपास का कैश है। सो यूजुअली ये चीज़ें आप लोगों ने देखनी चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सिर्फ बैलेंस शीट मतलब इतना ही होता है, बट एज अ बिगनर आप लोगों ने इतना तो ये चीज़ों को ज़रूर यहाँ पे स्टडी करना चाहिए। कंपैरिजन भी करना चाहिए कि बाकी कंपनी की बैलेंस शीट कैसी है एंड आपकी कंपनी की बैलेंस शीट कैसी है जिसमें आप लोग इंटरेस्ट दिखा रहे हो। देन दोस्तों अगर हम लोग बात करें यहाँ पे एक थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर, एंड थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट इसके ऊपर जाने के लिए आप लोगों को मदद यहाँ पे होगी, स्क्रीनर करके रहेगा, मतलब टीसीएस मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा यहाँ पे स्क्रीनर करके बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे पॉपुलर है। मैं यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ, आप लोगों के सामने आ जाएगा। अगर आप लोगों को स्पेलिंग से रिलेटेड कोई इश्यूज़ है तो आप देख सकते हैं, ये देखिए स्क्रीनर करके यहाँ पे रहेगा। तो स्क्रीनर के ऊपर अगर आप लोग यहाँ पे जाओगे टीसीएस से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे भी आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें पढ़ने को मिल जाएगी। सबसे पहले तो आप लोगों को ये कंपनी करती क्या है, अबाउट, इससे रिलेटेड ही डेटा यहाँ पे शुरू हो जाता है। स्क्रॉल डाउन यहाँ पे करोगे इस एरो के ऊपर तो पूरा डेटा यहाँ पे आ जाएगा। उसी के साथ साथ कंपनी से जुड़े हुए की पॉइंट्स क्या है आप देख सकते हो, एकदम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ये भी आपको यहाँ पे इस वेबसाइट के ऊपर यहाँ पे मिल जाएंगे। अगेन कहना चाहूँगा ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं, मैं सिर्फ आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि इस वेबसाइट के ऊपर बहुत सारा डेटा एक सिस्टमेटिकली वे से यहाँ पे प्रेजेंट किया हुआ है। सो मार्केट कैप आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, करंट प्राइस देख सकते हो, ये सारा डेटा आप लोगों को मिलेगा। डिविडेंड कितना देता है, yield, return on capital employed, return on equity, face value क्या है, ये सारा डेटा आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। देन अभी हम लोगों को यहाँ पे बहुत सारा डेटा मिलता ही है। चार्ट पैटर्न इतना खास मुझे यहाँ पे नहीं लगता है। ये देखिए कंपनी के एडवांटेजेस कि अगर आप जो भी कंपनी, अभी हम लोगों ने टीसीएस लिखा था तो इनके क्या एडवांटेजेस है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी होगी। देन कंपनी की डिसएडवांटेजेस, यहाँ पे क्या क्या प्रॉब्लम फिलहाल चल रही है, फिलहाल कंपनी का शेयर बहुत महंगा हो चुका है, और भी सेल्स ग्रोथ की बात करें तो थोड़ा सा डेटा पुअर चल रहा है। मतलब आपको ये सारा डेटा अवेलेबल हो जाएगा। अगर आप लोगों को स्टडी भी करना है तो सिर्फ गूगल के ऊपर आप लोगों को ये सारा डेटा आप लोगों को मिल जाएगा। देन यहाँ पे होगा दोस्तों पीयर कंपैरिजन। इसी वेबसाइट के ऊपर अगर आप जाओगे, पीयर कंपैरिजन मतलब इनके कॉम्पिटिटर कौन है, तो एक झटके में आप लोगों को ये सारे कॉम्पिटिटर देखने को मिलेंगे। ये देखिए number wise 1 2 3 4 5 6 7 एंड सारा का सारा डेटा आप लोगों को यहीं पे देखने को मिलेगा। जैसे कि इसका इन सभी लोगों का प्राइस कितना है आप यहाँ पे देख सकते हो। पी रेशो के हिसाब से भी आप लोग सभी लोगों को यहाँ पे कंपेयर कर सकते हो किसका पी ज़्यादा है करके। देन अगर आप देखोगे मार्केट कैप मिल जाएगा आपको, डिविडेंड सबसे ज़्यादा कौन देता है, डिविडेंड यील्ड की बात करें, नेट प्रॉफिट की बात करें कि किसका ज़्यादा है, परसेंटेज वाइज भी बात कर सकते हो कि किसने अच्छा परफॉर्मेंस दिया, सेल्स का डेटा अवेलेबल है, return on capital employed, ये सारा डेटा आपको मिल जाएगा। कंपैरिजन करना बहुत ईजी यहाँ पे हो जाएगा। सो ये चीज़ भी आप लोगों ने यहाँ पे पढ़नी चाहिए जो कि इनके कॉम्पिटिटर्स है। उसी के साथ साथ अगर आप लोगों को डिटेल कंपैरिजन भी चाहिए तो वो भी आप लोग यहाँ पे नाम लिखकर वहाँ पे कंपैरिजन के लिए जा सकते हो। देन दोस्तों थोड़ा सा नीचे जाओगे तो क्वार्टरली रिजल्ट भी आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा, ये भी आप लोग चेक कर सकते हो। कंपनी के सेल्स, एक्सपेंसेस, पूरा डेटा मिलेगा आप लोगों को, बहुत पुराने मतलब दो साल का डेटा मिल जाएगा, वो आप लोग चेक कर सकते हो। उसी के साथ साथ प्रॉफिट एंड लॉस, ये भी आप लोगों को पी एन एल भी यहाँ पे पढ़ने को मिल जाएगा कि कंपनी कितना सेल्स करती है, एक्सपेंस करती है एंड फाइनल में कंपनी को कितना प्रॉफिट यहाँ पे होता है। ये देखिए यहाँ पे फिलहाल का प्रॉफिट कितना है, thirty two thousand four thirty की अगर हम लोग बात करें, ये प्रॉफिट देखने को यहाँ पे मिल रहा है। देन बहुत सारे लोग यहाँ पे, अ, सर्च करते रहते हैं, यहाँ पे सी ए जी आर कहाँ पे मिलेगा, प्रॉफिट कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ कहाँ पे मिलेगा, तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। ये देखिए स्टॉक का अगर हम लोग बात करें सी ए जी आर से रिलेटेड बातें, ये भी आप लोगों को पूरा यहाँ पे चीज़ें ऑटोमेटिकली यहाँ पे मिल जाएगी। बैलेंस शीट की मैं बात करूँ तो जैसे मैंने कहा इसके लिए मनी कंट्रोल अच्छा लगता है मुझे यहाँ पे, आप चाहो तो इसको भी रेफर कर सकते हो। देन दोस्तों कैश फ्लो एक्टिविटीज़, ये भी आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाएगी, जहाँ पे लिखा हुआ है सबसे इंपॉर्टेंट कैश फ्लो एक्टिविटी कौन सी होती है पता है, यहाँ पे ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग एंड फाइनेंस में ऑपरेटिंग, इसके ऊपर आप लोगों का ज़्यादा फोकस होना चाहिए। ऑपरेटिंग का अर्थ क्या होता है कि कंपनी में जो कैश यहाँ पे आ रहा है वो अपने मेन बिजनेस से कितना आ रहा है। आप लोगों ने देखा होगा ना रिजल्ट में रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, तो ऑपरेटिंग मतलब मेन यहाँ पे हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं। उसके बाद कहाँ पे पैसा लगाए इन्वेस्टिंग, तो इन्वेस्टिंग से भी पैसा आता रहता है, आप लोगों को पता है, डिविडेंड भी आता रहेगा, तो वो भी पैसा हम लोग कह सकते हैं। एंड फाइनेंस की अगर हम लोग बात करें, किसी को यहाँ पे पैसा दिया है तो उससे रिलेटेड कोई इंटरेस्ट आया है या फिर इंटरेस्ट पेड भी किया है, तो ये एक्टिविटीज़ रहती है, वो भी ठीक है, बट मेन इंपॉर्टेंट चीज़ होती है ये वाला, मतलब ऑपरेटिंग एक्टिविटी। तो ये भी चीज़ आपने यहाँ पे देखनी चाहिए। अगर ऑपरेटिंग एक्टिविटी मतलब ग्रो हो रही है, मतलब कंपनी का बिजनेस अच्छा चल रहा है, हम लोग ऐसा यहाँ पे कह सकते हैं। सो अगेन कह रहा हूँ नेट कैश फ्लो भी इंपॉर्टेंट है, बट इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है ऑपरेटिंग एक्टिविटी। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे नेट कैश फ्लो इस वक्त नेगेटिव है, चल जाएगा। क्यों? क्योंकि कंपनी की ऑपरेटिंग एक्टिविटी हम लोग को पॉजिटिव देखने को यहाँ पे मिल रही है, जो कि साल भर साल आप देख सकते हैं। ये देखिए, मतलब पहले हम लोग को उन्नीस पे थी, पच्चीस, पच्चीस, अट्ठाईस, थर्टी टू, थर्टी एट, तो ये सबसे मेन डेटा होता है। देन दोस्तों अगर आप लोगों को और बेसिक देखने तो रेशियोज कुछ यहाँ पे देखने को पड़ेंगे। सो आप लोग देख सकते हैं रेशियोज की अगर हम लोग बात करें, ये भी डेटा आप लोगों को इधर ही यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। देन शेयर होल्डिंग पैटर्न आप लोग देख सकते हैं, ये भी बहुत ही खूबसूरती से यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो लिखा हुआ है, मतलब प्रमोटर के पास कितना है, पब्लिक के पास कितना है, साल भर साल का यहाँ पे डेटा आप लोगों को ये देखिए क्वार्टरली वाइज यहाँ पे मिल जाता है। मतलब आप देख सकते हैं पहले प्रमोटर के पास कितने थे एंड अभी फिलहाल शेयर कितने हैं। उसी के साथ साथ फॉरेन इन्वेस्टर के साथ, डीआईएस के साथ, म्यूचुअल फंड के पास कितने हैं, एलआईसी के पास कितने हैं, इंश्योरेंस के पास कितने, गवर्नमेंट के पास कितने, तो ये सारा डेटा आप लोगों को यहाँ पे पढ़ने के लिए मिल जाएगा। सो अगर आप एक बिल्कुल बिगनर हो तो आप लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। एटलीस्ट आप लोगों ने इतने से तो शुरुआत यहाँ पे करनी चाहिए। कंपनी से रिलेटेड आप लोगों को क्या-क्या डेटा यहाँ पे मिलता है, ये अगर आप लोग यहाँ पे चेक भी करते हो तो भी आप लोगों को बहुत कुछ चीज़ें यहाँ पे सीखने को मिल जाएगी। ऑब्वियसली मार्केट सीखना ही कोई एक दिन का गेम नहीं है, उसके लिए आप लोगों को सालों साल मेहनत करनी यहाँ पे पड़ेगी। बट इतना भी अगर आप लोगों ने कर लिया तो एज अ बिगनर आप लोग बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे मतलब शुरुआत यहाँ पे कर सकते हो। इसीलिए मैंने कहा कि ये बेसिक है, बहुत ही मतलब मामूली सा वीडियो था, आप ऐसा भी कह सकते हो जिन्होंने stock market में अच्छे खासे दिन बिताए उनके हिसाब से। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। उसी के साथ साथ मेरा और एक चैनल है smkc, उसको भी आप चाहो तो रेगुलरली stock market के अपडेट से रिलेटेड जो भी डेटा है उसमें आप लोगों को मिल जाएगा, उसको भी आप फॉलो कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो आई आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा तो जरूर लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर करना, जो लोग नए हैं उनको प्लीज़ ये वीडियो शेयर कर देना दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उनके लिए। मुझे पता है बहुत सारे लोगों को ये सारी चीज़ें ऑलरेडी ये पता थी, बट फिर भी अगर आप दूसरों की मदद करोगे तो डेफिनेटली मतलब उनके लिए ये सारी चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे हेल्पफुल हो रही है। इसके भी चार्ज बाज़ार में लिए जाते हैं, तो इसलिए कहना चाहूँगा ये सारी चीज़ें उनको प्रोवाइड करो। आजकल गूगल के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर आपको अच्छी अच्छी चीज़ें आराम से मिल जाएगी। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।